नमस्कार किसान भाई, welcome है आप सभी का No1khetibaadi YouTube channel की एक और नई वीडियो में। किसान भाई, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गर्मी के मौसम में मक्का की खेती करने का सही समय व सटीक तरीका क्या है, यानी गर्मी में मक्का की खेती कब और कैसे करें। जैसे कि गर्मी में मक्का की बुआई कब करें, गर्मी के मौसम में मक्का की बुआई के लिए कौन से खेत का चुनाव करें एवं खेत की तैयारी करते समय कौन सा खाद एवं उर्वरक कितनी मात्रा में डालें, एक एकड़ बुआई के लिए मक्का का कुल कितना बीज लगता है, मक्का की फसल तैयार होने में कितना समय लगता है और एक एकड़ खेत में मक्का का कुल उत्पादन कितना होता है। और अगर आप एक नए किसान हैं और गर्मी के मौसम में मक्का की खेती करने जा रहे हैं तो ये फसल आप लोगों के लिए कैसा हो सकता है, इस सब की जानकारी के साथ साथ आप लोगों को वीडियो के अंत में हम आप लोगों को मक्का की तमाम Hybrid किस्मों में से टॉप फाइव वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जिनकी बुआई करके आप गर्मी के मौसम में अन्य किसान भाइयों की अपेक्षा बेहतर उत्पादन ले सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को यह भी बताने वाले हैं कि अगर ये वैरायटियां आपके एरिया में नहीं मिल पा रही हैं तो इसे आप लोग मार्केट से भी कम प्राइस में कहां से खरीद सकते हैं। इन सब के बारे में आप लोगों को कम समय में बेहतर जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। और अगर आप लोग No1khetibaadi YouTube channel पर पहली बार आए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आप लोगों को ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही सटीक व व्यवहारिक जानकारियां समय समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
करते हैं किसान भाइयों की मक्के की खेती कब की जाती है और वर्ष में कितनी बार की जाती है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि मक्का की खेती तीनों मौसम में की जाती है। खरीफ सीजन यानी जून जुलाई में इसकी बुआई की जाती है, रबी के सीजन यानी अक्टूबर नवंबर में इसकी बुआई की जाती है और जायद के सीजन में यानी फरवरी मार्च के महीने में इसकी बुआई करके आप अच्छा खासा उत्पादन अपने खेत से ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि मक्के की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है। तो किसान भाई, मैं आप लोगों को बता दूं कि मक्के की खेती आप सभी प्रकार की मिट्टी में कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए जो उपयुक्त मिट्टी है वो दोमट मिट्टी हो या बलुई दोमट मिट्टी हो, अच्छे जल निकास वाली हो, जिसका पीएच मान 6 पॉइंट से लेकर 7.5 तक सबसे उपयुक्त माना जाता है। बात करते हैं किसान भाइयों कि हमें एक एकड़ मक्के की बुआई के लिए कितना किलोग्राम बीज की मात्रा की ज़रूरत होती है। तो किसान भाई, मैं आप लोगों को बता दूं कि एक एकड़ खेत में मक्का की बुआई के लिए हमें 6 से 8 किलो बीज की ज़रूरत होती है। यह आप अपने ऊपर भी निर्भर कर सकते हैं, जिस प्रकार से आप बुआई करेंगे, यानी लाइन से लाइन और पौधे से पौधे की दूरी अगर करेंगे तो इसमें कम लगता है। यदि आप छिटकन विधि से करते हैं तो उसमें थोड़ा बीज की मात्रा ज़्यादा लगती है।
अब बात करते हैं किसान भाइयों कि हमें मक्के की बुआई करते समय कौन सा खाद कितनी मात्रा में डालनी चाहिए। तो किसान भाई मैं आप लोगों को बता दूं कि यदि आप मक्के की बुआई करते हैं तो प्रति एकड़ तीन से चार ट्रॉली जो है गोबर की सड़ी हुई खाद जरूर प्रयोग करें, क्योंकि यह फसल अगर गोबर की खाद नहीं डालते हैं पर्याप्त मात्रा में तो इस फसल का अच्छी तरह से ग्रोथ नहीं होता है। और 30 केजी यूरिया और 20 केजी जो है पोटास जरूर डालें बुआई करते समय। मक्के की बुआई करने से पहले बीजों को जरूर शोधित करना चाहिए, जिससे जो हमारे मक्के की फसल में जो है फंगस या अन्य बीमारी का प्रकोप कम हो जाता है। जो बीजों को शोधित करने के लिए थायरम दो से तीन ग्राम प्रति किलो की दर से बीज को शोधित कर लेना चाहिए। अब बात करते हैं किसान भाइयों की मक्के की खेती कितने दिन की होती है। तो किसान भाइयों मैं आप लोगों को बता दूं कि मक्के की खेती यदि आप चारा के तौर पर करना चाहते हैं तो यह 35 से 40 दिन की होती है। यदि आप मक्के की खेती को भुट्टे के तौर पर बेचना चाहते हैं तो यह पैंसठ से 70 दिन की होती है। यदि आप जो है इसे पका कर यानी सुखा कर बेचना चाहते हैं तो यह 80 से 90 दिन की फसल होती है। अब बात करते हैं किसान भाइयों की एक एकड़ में मक्के का कुल कितना उत्पादन होता है। तो किसान भाई मैं आप लोगों को बता दूं कि यदि आप मक्के को भुट्टे के तौर पर बेचना चाहते हैं यानी उसकी हरी फलों को बेचना चाहते हैं तो प्रति एकड़ जो है 70 से 80 कुंटल इसका उत्पादन हो जाता है। यदि आप इसे सुखा कर यानी बीज के तौर पर बेचना चाहते हैं तो एक एकड़ में 45 से 50 कुंटल जो है इसका उत्पादन हो जाता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों की जो हमारे नए किसान हैं या अभी मक्का की खेती करने के लिए सोच रहे हैं, उनके मन में ये अजमंजस बना हुआ है कि हम मक्के की खेती कैसे करें और कब करें जिससे हमें अच्छा खासा मुनाफा हो, हमारी फसल अच्छी हो। तो किसान भाइयों मैं आप लोगों को बता दूं कि मक्के की खेती आप लोग करके एक बेहतरीन उत्पादन के साथ साथ अच्छा मुनाफा भी कमा सकते हैं। इसकी खेती में लागत बहुत ही कम आता है। और यदि आप एक नए किसान हैं और मक्का की खेती करने के लिए सोच रहे हैं तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि आप जून व जुलाई महीने में मक्का की खेती करें, क्योंकि इसकी खेती करते समय हमें एक विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। यदि आप समय पर इसमें पानी नहीं दे पाते हैं यानी पानी का अभाव हो जाता है तो जो इसकी बालियां लगती हैं यानी जो इसके भुट्टे होते हैं इसमें दाना नहीं बैठेंगे। ऐसे में यदि आप एक नए किसान हैं तो जून व जुलाई महीने में इसकी खेती करें, और जिससे जो है बार-बार बारिश हो जाने के कारण आपके खेत में जो है वो पानी की कमी नहीं होगा। और आप यदि बरसात के मौसम में भुट्टा की खेती करते हैं तो आप लोगों को अच्छे जल निकास वाले खेत का ही चुनाव करना चाहिए और भुट्टे की खेती से आप एक बेहतरीन मुनाफा कमा सकते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों कि हमें मक्के की बुआई कैसे करनी चाहिए। तो किसान भाइयों मैं आप लोगों को बता दूं कि यदि आप मक्का की खेती चारा के रूप में करना चाहते हैं यानी चारा के रूप में यूज करना चाहते हैं तो आप उसे छिटकन विधि से उसकी बुआई कर सकते हैं।
यदि आप वहीं पर भुट्टा बेचने के लिए या मक्के की फसल को पका कर बेचने के लिए खेती करते हैं तो आप लोगों को नाली से नाली और पौधे से पौधे की दूरी रखनी चाहिए। पौधे से पौधे की दूरी जो है चार से पाँच इंच रखना चाहिए और पौधे से लाइन की दूरी जो है वह आपको एक फीट रखनी चाहिए। वहीं पर आप इसकी बुआई जो है सीड ड्रिल मशीन के माध्यम से भी कर सकते हैं। किसान भाई, आप लोग इस तरीके से मक्का की खेती करके एक बेहतरीन उत्पादन के साथ-साथ अच्छा मुनाफा कम समय में कमा सकते हैं।
किसान भाई, ये थी गर्मी के मौसम में मक्का की खेती सफलतापूर्वक कैसे करें, इसके बारे में संक्षिप्त में जानकारी। उम्मीद कर रहे हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और आप लोग अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे। अगर कोई डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब बात करते हैं मक्का की उन तमाम Hybrid किस्मों में से टॉप फाइव वैरायटी के बारे में, जिनकी बुआई अगर आप लोग गर्मी के मौसम में करते हैं तो आप लोग अन्य वैरायटियों की अपेक्षा इन वैरायटियों से बेहतर उत्पादन ले सकते हैं। उनमें से पहले नंबर पर है pioneer 844। किसान भाई, ये बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी के अगर हम फसल अवधि की बात करें तो मात्र 90 से 100 दिन में पककर तैयार हो जाती है। अगर आप इसे भुट्टे के तौर पर मार्केट में बेचना चाहते हैं तो 70 से 75 दिन में जो है ये भुट्टे के तौर पर मार्केट में बेचने लायक योग्य हो जाता है। अगर हम प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें तो 30 से 35 कुंटल तक उत्पादन हो जाता है। अगर हम प्रति एकड़ बीज दर की बात करें तो 7 से 8 किलो बीज की आवश्यकता होती है एक एकड़ खेत की बुआई के लिए। अगर हम बुआई की बात करें किसान भाइयों तो बीज से बीज की दूरी आप एक फीट पर रख सकते हैं और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह डेढ़ फीट पर रखते हैं तो पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है और उनमें जो भी बालियां लगती हैं वह मोटी और लंबी होती हैं। दूसरे नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वह है बायर कंपनी का DKC इक्यानवे जीरो आठ। किसान भाई, यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी के अगर हम फसल अवधि की बात करें तो मात्र जो है 100 दिन से लेकर 110 दिन में पककर तैयार हो जाती है। वहीं अगर आप इसे भुट्टे के तौर पर मार्केट में बेचना चाहते हैं तो यह 80 से 85 दिन में भुट्टे के तौर पर मार्केट में बेचने लायक हो जाता है। अगर हम प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें किसान भाइयों तो 35 से 40 कुंटल तक उत्पादन हो जाता है। अगर हम प्रति एकड़ बीज दर की बात करें तो 7 से 8 किलो बीज की आवश्यकता होती है एक एकड़ खेत की बुआई के लिए। अगर हम बुआई की बात करें किसान भाइयों तो बीज से बीज की दूरी आप एक फीट पर रख सकते हैं और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह डेढ़ फीट पर रखते हैं तो पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है और उनमें जो भी बालियां लगती हैं वह मोटी और लंबी होती हैं। अगले नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वह है बायर कंपनी का DKC इक्यानवे बासठ। किसान भाई, यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी के फसल अवधि की बात करें किसान भाई तो यह वैरायटी भी जो है वह 100 दिन से लेकर 110 दिन में पककर तैयार हो जाती है। वहीं अगर आप इसे मार्केट में भुट्टे के तौर पर बेचना चाहते हैं तो मात्र जो है 80 से 85 दिन में यह तैयार हो जाता है।
अगर हम प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें किसान भाइयों तो 30 से 35 कुंटल उत्पादन हो जाता है। तो है 7 से 8 किलो बीज की आवश्यकता होती है। वहीं आप इसे गर्मियों के मौसम में बीज से बीज की दूरी जो है एक फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है डेढ़ फीट की दूरी पर समतल क्यारियों में बुआई करके आप अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हैं। अगले नंबर की किसान में जो वैरायटी है वह है एडवांटा कंपनी का पी ए सी सात सौ इक्यावन। किसान भाई, यह भी गर्मी के मौसम में मक्का की खेती के लिए बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी के फसल अवधि की बात करें किसान भाई तो यह वैरायटी थोड़ी जो है उन वैरायटियों की अपेक्षा ज़्यादा समय लेती है, यानी यह वैरायटी जो है 110 दिन से लेकर 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। अगर प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें किसान भाई तो इस वैरायटी को लगाकर आप जो है प्रति एकड़ जो है 35 से 40 कुंटल उत्पादन ले सकते हैं। अगर बीज बुआई की बात करें किसान भाई तो आप लोग बीज से बीज की दूरी एक फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है एक फीट पर करते हैं तो पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है और उनमें बालियां जो है एक समान और अच्छी लगती हैं। अगले नंबर की किसान भाई जो वैरायटी है वह है pioneer कंपनी का पी तैंतीस सतहत्तर। किसान भाई, यह वैरायटी जो है गर्मी में मक्का की खेती के लिए बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी के फसल अवधि की बात करें किसान भाइयों तो यह वैरायटी पकने में जो है 110 दिन से लेकर 120 दिन का समय लेती है। अगर वहीं इसे आप मार्केट में भुट्टे के तौर पर बेचना चाहते हैं तो 80 से 90 दिन में यह भुट्टे के तौर पर मार्केट में बेचने लायक हो जाता है। अगर हम प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें किसान भाइयों तो इस वैरायटी को लगाकर आप एक एकड़ खेत से 40 कुंटल से लेकर 45 कुंटल तक उत्पादन ले सकते हैं। लेकिन यह चीज़ें आपकी देखरेख और फसल में मैनेजमेंट के ऊपर निर्भर करता है कि आप इस वैरायटी से कितना उत्पादन ले पाएंगे। अगर हम प्रति एकड़ बीज दर की बात करें किसान भाइयों तो 6 किलोग्राम से लेकर 8 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है एक एकड़ खेत की बुआई के लिए, जिसे आप लोग गर्मी के मौसम में लगाकर अगर आप लोग फसल में सही प्रकार से देखरेख करते हैं तो बहुत ही अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हैं।
किसान भाई, ये थी गर्मी के मौसम में बोई जाने वाली मक्का की तमाम Hybrid किस्मों में से पांच चुनिंदा Hybrid किस्में, जिनकी बुआई अगर आप लोग गर्मी के मौसम में करते हैं तो आप लोग अन्य वैरायटियों की अपेक्षा इन वैरायटियों को लगाकर मक्का की फसल से बेहतर उत्पादन ले सकते हैं। अगर आप लोगों ने इन वैरायटियों को पिछले वर्ष लगाया हुआ था तो आप लोगों को इन वैरायटियों से क्या रिजल्ट देखने को मिला था, यानी कितना उत्पादन देखने को मिला था, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। अगर आप लोग इन वैरायटियों को ही बुआई करना चाहते हैं गर्मी के मौसम में और ये वैरायटियाँ आपके एरिया में नहीं मिल पा रहे हैं, या फिर आप लोग रेट कंपैरिजन करना चाहते हैं कि मार्केट में सस्ता मिल रहा है या फिर आप लोगों को ऑनलाइन सस्ता मिल रहा है, तो इसका लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ पे आप लोग क्लिक करके जो है रेट का कंपैरिजन कर सकते हैं और अगर आपके एरिया में नहीं मिल पा रहा है तो वहाँ से आप खरीद भी सकते हैं। किसान भाई, उम्मीद करते हैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को दी गई जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अन्य किसान भाइयों के हित में वीडियो को शेयर कर चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।